Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देव। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले how to check company is the real और Fake. जी हाँ, तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ लीगल और टेक्निकल मेथड्स बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप चेकआउट कर सकते हैं किसी भी कंपनी का बैकग्राउंड, किसी भी बिजनेस का बैकग्राउंड कि सच में वो कंपनी Real है, Fake है, क्या बिजनेस करती है, उसका पूरा डेटा हम लोग एनालिस करने वाले हैं। तो गाइस इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं thanks करना चाहूंगा हमारे एजुकेशनल पार्टनर IRIS PREaudit app का, जिसका इस्तेमाल मैंने इस वीडियो के अंदर किसी भी बिजनेस का डेटा निकालने के लिए किया है। सो गाइस सबसे पहले हमने किसी भी कंपनी की जो है लीगल हिस्ट्री जानने से पहले उसका लीगल स्टेटस जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर मैं इंडिया के अंदर बात करूं तो पांच टाइप के लीगल स्टेटस चलते हैं। एक आपका प्राइवेट लिमिटेड होता है, एक होता है एलएलपी, एक होता है ओपीसी, एक होता है प्रोप्राइटरशिप फर्म, एक होता है पार्टनरशिप फर्म। तो अगर देखिए मैं बड़ी कंपनीज की बात करूं तो प्राइवेट लिमिटेड, एलएलपी या ओपीसी, इन तीनों में से वो कोई भी लीगल स्टेटस के अंदर रजिस्टर्ड हो सकते हैं। लेकिन अगर मैं मीडियम और स्मॉल काइंड ऑफ बिजनेस की बात करूं तो वो प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप फर्म में फॉल आउट करते हैं। अब गाइस आप जिस कंपनी के बारे में सर्च कर रहे हैं, अगर वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, एलएलपी या ओपीसी है, तो आपके लिए MCA यहाँ पे बेस्ट वेबसाइट है। MCA basically ministry of corporate affairs government की वेबसाइट है, जहां से आप जो भी प्राइवेट लिमिटेड है, एलएलपी है, ओपीसी है, इन तीनों लीगल स्टेटस में जो भी कंपनी फॉल करती है उन सभी का डेटा आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको MCA की वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा। यहाँ पे सिंपली आपको साइन अप करना है। वैसे यहाँ पे आप साइन अप की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन कुछ इसकी ऐसी सर्विसेज है जहां पे आपको साइन अप की नीड पड़ सकती है। सो गाइस सिंपली आपको MCA सर्विसेज में जाना है। यहाँ पे कंपनी सर्विस में आपको मिलेगा Check Company Name. जी हाँ, तो सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जिस भी कॉम्पिटिटर को की तलाश आप लोग कर रहे हैं तो उसका आपको जो भी कंपनी का नाम है उसमें आपको तीन से चार लेटर लिखने होंगे। जैसे अगर मैं अपनी खुद की कंपनी का एग्जांपल दूं, फॉर एन एग्जांपल MyOnlineCA, तो गाइस अगर इस टाइप का एक कॉम्पिटिटर है आपका और उसका अगर आप नाम सर्च कर रहे हैं, आपको सिंपली सर्च बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस उस नाम से रिलेटेड जितनी भी इंडिया के अंदर कंपनी होगी उन सभी की लिस्ट यहाँ पे निकल के आ जाती है। अब गाइस सिंपली आपको इस जो यहाँ पे कंपनी का जो भी नाम होगा उसके ना आगे यहाँ पे एक एलएलपी नंबर या फिर एक सीआई नंबर दिया होता है, इसको आपको सिंपली कॉपी कर लेना है। फिर अगेन आपको MCA सर्विसेज के अंदर जाना है। यहाँ पे गाइस सिंपली आपको जाना है मास्टर डेटा के अंदर। यहाँ पे लिखा होता है view company and LLP master data. इसके ऊपर गाइस आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पेस्ट मारना है उस कंपनी का नाम। यहाँ पे जीआईवी मतलब जो भी कैप्चा कोड दिया हुआ है आपकी स्क्रीन के सामने, आप वो सबमिट कीजिए। तो आप देख सकते हैं कंपनी की पूरी की पूरी डिटेल्स निकल के आ जाती है। इसके अंदर कौन कौन कितने कितने डायरेक्टर, उस कंपनी का एड्रेस क्या है, कब से वो कंपनी यहाँ पे काम कर रही है। तो गाइस कंपनी की डिटेल्स निकालने के साथ में आप लोग ये भी जानना चाहते हैं उसकी बैलेंस शीट, पीएनएल अकाउंट, उसका कितना खर्चा है, कितना टर्नओवर है, उसके अंदर कौन कौन काम करता है, कितने एम्प्लॉयज है, कितना उनका एनुअल रेवेन्यू है, ये सारी चीजें अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो आपको सिंपली MCA सर्विसेज में जाना है। यहाँ पे लिखा होता है व्यू पब्लिक डॉक्यूमेंट, तो गाइस इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। अब गाइस यहाँ पे आपका जो भी कंपनी का सीआई नंबर है आप सिंपली वो पेस्ट कीजिए, सबमिट बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपकी जो भी कंपनी की इंफॉर्मेशन होगी, जो भी डॉक्यूमेंट्स कैटेगरी होगी वो आ जाएगी। लेकिन ध्यान रखने वाली बात ये, अगर इन डॉक्यूमेंट्स को अगर आप लोग एक्सेस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सिंपली सौ रुपए का एक वन टाइम पेमेंट करना पड़ता है, जिसके बाद में सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आपके डाउनलोड हो जाते हैं। सो गाइस ये तो बात हो गई उनके लिए जिनकी प्राइवेट कंपनी या एलएलपी या ओपीसी। अब बात करते हैं जिनकी प्रोप्राइटरशिप फर्म है या जिनकी पार्टनरशिप फर्म है, उनकी कैसे डिटेल्स यहाँ पे निकाली जा सकती है। तो गाइस इसके लिए सिंपली आपको जीएसटीआईएन की सर्च एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी IRIS पीरियड डॉट। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। ऐप का यहाँ पे यूएसपी है कि यहाँ पे आप फाइंड कर सकते हैं किसी भी कंपनी का GST number, वो भी बाय द नेम, जो कि कोई भी और अदर ऐप या वेबसाइट यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करता। साथ में आप जीएसटी के कंप्लायंस भी चेक कर सकते हैं कि उस कंपनी ने या उस बिजनेस ने प्रॉपर तरीके से अपनी रिटर्न फाइलिंग सबमिट की है या नहीं की है। तो देखिए गाइस, सबसे पहले इस ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ऐप को सिंपली ओपन करना है। एक बार आपको यहाँ पे साइन अप करना पड़ेगा। साइन अप करने के बाद में आपके सामने इस टाइप की यहाँ पे स्क्रीन आ जाती है। अब गाइस सुपर ऊपर ही ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है search business by the name, PAN and the GST number. अगर देखिए आपके पास में GST number है तो आप वो भी यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं, अगर पैन नंबर है वो भी इंसर्ट कर सकते हैं। लेकिन लेट्स सपोज आपके पास में कुछ भी नहीं है, आपको नहीं पता उनका पैन नंबर क्या है, GST number क्या है, तो सिंपली गाइस आप यहाँ पे टाइप करके भी जो है किसी भी बिजनेस का GST number निकाल सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल जैसे यहाँ पे मैंने अपनी कंपनी का MyOnlineCA लिखा तो ये देखिए इसने ऑटोमेटिकली फैच कर लिया MyOnlineCA technologies private limited. So guys जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं जीएसटी की यहाँ पे सारी की सारी इंफॉर्मेशन निकल के आ जाती है कि कब कंपनी ये बनी थी, प्लस इसका एड्रेस क्या है, कब से इसके कंप्लायंसेस वगैरह चल रहे हैं, फाइलिंग स्टेटमेंट्स में आप देख सकते हैं कब कब इसने यहाँ पे रिटर्न फाइल की है। तो ये सारी चीजें आप किसी भी बिजनेस की पूरी की पूरी हिस्ट्री निकाल सकते हैं। इसके साथ में गाइस कई बार अगर लेट्स सपोज आपके पास में इनवॉइस वगैरह भी है तो यहाँ पे क्यूआर कोड की फैसिलिटी दी हुई है, तो कोई भी क्यूआर कोड जो है, कोई भी इनवॉइस के ऊपर जो भी मेंशन है क्यूआर कोड, उसको स्कैन करके भी आप चेकआउट कर सकते हैं पूरा GST number, उस बिजनेस की पूरी की पूरी हिस्ट्री। सो गाइस अब बात करते हैं कि टेक्निकल वेज में आप किसी भी कंपनी का बैकग्राउंड कैसे यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग गूगल की मदद लेंगे। तो गाइस गूगल पे क्या होता है, सर्च ऑपरेटर्स होते हैं, तो आपको क्या करना है, इस टाइप के आपको डबल हैश लगाने हैं और यहाँ पे आपको जो भी कंपनी का नाम सर्च करना है वो सिंपली लिखना है। उसके बाद में गाइस आप एंटर मारेंगे तो गूगल क्या करेगा, आपने जो कीवर्ड डाला हुआ है उसी से रिलेटेड जो भी सर्च क्वेरीज होगी या जो भी रिजल्ट्स पेज होंगे सिर्फ आपको वही दिखाएगा, कोई भी आपको आलतू फालतू नहीं दिखाने वाला। इसके साथ में गाइस आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपली आप टूल्स के अंदर जा सकते हैं। आप लोग चेक करना चाहते हैं कि पास्ट 24 आवर्स के अंदर क्या एक्टिविटी हो रखी है, इस कंपनी के अगेंस्ट में कोई कंप्लेन वगैरह फाइल हो रखी है या कोई भी चीज है, तो आप वो सारी जानकारी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस दूसरा सिंपल तरीका है वो है Twitter के थ्रू। तो गाइस Twitter में सर्च बार में आपको सिंपली कंपनी का नाम लिखना है, तो उसके अगेंस्ट में आपकी जितनी भी एक्टिविटी हो रखी होगी, किसने कंप्लेन कर रखी होगी या किसी ने जॉब पोस्टिंग कर रखी है या कोई भी कुछ भी एक्टिविटी है, तो वो आपको सारी चीजें यहाँ पे मिल जाएगी। साथ में अगर आप लेटेस्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी रिसेंट पोस्ट होगी वो सारी की सारी निकल के आ जाती है। इसके अलावा गाइस अगर आपको ये चेकआउट करना है कि उस कंपनी के अंदर कौन-कौन एम्प्लॉइज वगैरह काम करते हैं, तो यहाँ पे गाइस आप Facebook की मदद से भी वो चीजें चेकआउट कर सकते हैं। अगर सिंपली आप कंपनी का नाम लिखेंगे Facebook के सर्च बार के अंदर और पीपल के अंदर जाएंगे और यहाँ पे वर्क के अंदर आप कंपनी का नाम लिख देंगे, तो गाइस उस कंपनी के अंदर जो भी वर्कआउट करते हैं उन सभी की यहाँ पे लिस्ट आ जाती है। तो किसी से भी आप कॉन्टेक्ट करके कंपनी की और इंफॉर्मेशन भी यहाँ पे निकाल सकते हैं। इसके अलावा गाइस एक को तरीका है वो लिंक्डइन के थ्रू। तो गाइस लिंक्डइन के ऊपर आप किसी भी कंपनी की यहाँ पे हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं कि उसमें कितने एम्प्लॉइज वगैरह वर्कआउट कर रहे हैं या कितनी जॉब पोस्टिंग वगैरह निकली हुई है, तो गाइस सिंपली आपको लिंक्डइन के ऊपर अपनी जो भी कंपनी का नाम आप सर्च करना चाहते हैं वो आपको सिंपली सर्च आउट बॉक्स के अंदर लिखना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जितनी भी कंपनी के एम्प्लॉइज होंगे, फाउंडर्स होंगे, उन सभी की यहाँ पे लिस्ट निकल के आ जाती है। प्लस रिसेंटली अगर कंपनी की कोई भी यहाँ पे अगर वैकेंसी वगैरह भी निकली हुई है तो वो चीजें भी आपको पता लग जाती है। और गाइस इजीली आप किसी भी कंपनी का यहाँ पे टेक्निकल वेस में बैकग्राउंड चेकआउट कर सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों की कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.